क्या आपकी भी यूट्यूब चैनल है और उसके सब्सक्राइबर्स को गूगल एड के थ्रू बढ़ाना चाहते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। नमस्कार, मैं हूं Guddu Kumar. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे गूगल एड की सहायता से यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइबर कैसे लाएंगे। यानी कि आप यदि एक यूट्यूब चैनल ओन करते हैं या आप एक डिजिटल मार्केटर हैं, किसी भी दूसरे के यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइबर पेड, यानी कि जो गूगल के सिस्टमेटिक तरीके हैं गूगल एड के द्वारा आप लाना चाहते हैं, तो ये वीडियो अंत तक आप ज़रूर देखेंगे। इस वीडियो में हमने गूगल एड के द्वारा, चूँकि यहाँ पे सब्सक्राइबर लाने के लिए यूट्यूब में भी आपको प्रमोशनल एक टैब ऐड हो चुका है जो कि अभी बीटा वर्जन में है, और एक आप गूगल एड के सहायता से भी आप सब्सक्राइबर के लिए ऐड लगा सकते हैं, ऐड सेट कर सकते हैं। तो पूरी ऐड सेट की वीडियो हम बनाए हैं, आप इस चीज़ को एकदम आराम से स्टेप बाय स्टेप देखेंगे तो आपको स्पष्ट हो जाएगा। तो उम्मीद है कि इस वीडियो को आप यदि पूरा देखते हैं तो समझ में ज़रूर आएगा। तो एक लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके भी जाइएगा। तो चलिए चलते हैं डेस्कटॉप पे और इस चीज़ की यानी कि गूगल एड सेटअप करने की जानकारी को हम लोग प्रैक्टिकली देखते हैं। गूगल एड से यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए सबसे पहले हम आ गए अपने डेस्कटॉप पे और यहाँ पे हमने अपनी गूगल की जो जीमेल आईडी है उसको लॉगिन कर रखा है। यहाँ पे सिंपल आपको सर्च करना होगा गूगल एड। गूगल एड्स जैसे ही सर्च करेंगे तो ये जो पेज है आपको लेकर आ जाएगा। चूँकि मेरा पहले से ऑलरेडी है ये अकाउंट तो ये डिटेल भी इसका दिखा रहा है, लेकिन आपके केस में सीधे ये लिंक आ जाएगा गूगल एड का। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये गूगल एड का जो होम पेज होता है यहाँ पर लेकर पहुँच जाएगा। अब यदि आपके पास अकाउंट है तो आप साइन इन करें या स्टार्ट now करें, अपने डैशबोर्ड पे चले जाएंगे। यदि आप नया नया पहली बार अकाउंट बना रहे हैं तो उस स्थिति में इसकी सेटअप करनी पड़ती है। आपको मैं बता दूं कि यदि आप पहली बार करेंगे तो देखिए इसका प्रचार भी आ गया कि 20,000 रुपये का आप यदि ऐड चलाते हैं तो 20,000 गूगल आपको ऐड क्रेडिट देता है, यानी 20,000 रुपये लगा करके 40,000 का ऐड चला सकते हैं। इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में भी बात किए थे। आगे बढ़ते हैं और सिंपल हम साइन इन पर क्लिक करते हैं और ये हम पहुंच जाएंगे अपने डैशबोर्ड पे। चूँकि इस वीडियो में हम गूगल के जो यूट्यूब चैनल है उस पर सब्सक्राइबर बढ़ाने की जो बात आ रही है गूगल एड के थ्रू आ रही है, चूँकि गूगल में आप दो तरीके हैं जो कि आप सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हैं, डायरेक्ट चैनल के माध्यम से और एक यहाँ पे आपके इस गूगल ऐड के माध्यम से। तो हम आज जो प्रैक्टिकली देखेंगे वो गूगल ऐड के माध्यम से देखेंगे। आने वाले वीडियो में हम चैनल के माध्यम से भी बताएंगे, चूँकि वो बीटा वर्जन में चल रहा है तो किसी किसी चैनल पर वो ऑप्शन रहता है, किसी पर नहीं भी रहता है। तो फिलहाल गूगल ऐड सबके लिए अवेलेबल है। तो हमने यहाँ पर आ गया और हमें क्रिएट करना है नया कंपेन। तो सिंपल हम न्यू कंपेन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे न्यू कंपेन को ही चूज कर लेंगे। अब जैसे वहाँ पे हमने क्लिक किया, अब हमारा न्यू कंपेन का सेटअप के लिए सबसे पहले आ चुका है हमारी कंपेन की ऑब्जेक्टिव को चूज करने के लिए। ये गूगल द्वारा टेम्पलेट प्रोवाइड किया जाता है जिसके द्वारा आप इजीली स्टेप बाय स्टेप कर सकते हैं। हालांकि इसमें ऑप्शंस कम मिलते हैं, इसलिए हम रिकमेंड करते हैं कि आप create a campaign without a goals guidance के थ्रू जाए। जैसे आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो आपके नीचे आप देखेंगे यहाँ पे 9 तरह के आपके सामने कंपेन टाइप आ गए। अब इसमें से चूंकि आपकी YouTube video है और वो वहाँ पे सब्सक्राइबर लाना है तो फर्स्ट स्टेज में आपको वीडियो ही सेलेक्ट करना है। जैसे वीडियो सेलेक्ट करेंगे तो अब इस कंपेन के सब टाइप आ जाएंगे, सब टाइप। अब इस सब टाइप में वीडियो व्यू तो आपको लाना नहीं है, हमें फोकस करना है सब्सक्राइबर के लिए। तो उसके लिए आपको सिलेक्ट करना होगा ड्राइव कन्वर्सेशन। अब ये ड्राइव कन्वर्जेंस जब आप सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको क्लिक करना होगा कंटिन्यू बटन पे। ये हमने पहले ऐड चलाया उसका दिख रहा है, आपके केस में यदि नया होगा तो नहीं दिखेगा, तो इसको लेकर के कोई कंफ्यूजन न हो आपको, इसलिए मैंने बता दिया। तो सिंपल आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो अब आ गए आपके कंपेन क्रिएशन के स्टेज में। अब यहाँ पे कुछ जनरल सेटिंग्स आपको करना होगा, मेनली यहीं से आपकी कंपेन सेटअप होगा। यहाँ पे आपको ध्यान से और लास्ट तक देखने की ज़रूरत है। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और कंटिन्यू अंतिम तक बने रहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइप हमने वीडियो का रखा है कंपेन और सब टाइप में ड्राइव कन्वर्जेंस है। अब इसके बाद यहाँ पे आता है कंपेन का नाम, तो आप अपने हिसाब से कंपेन का नाम रख सकते हैं। तो हमने रख लिया CL जनवरी 24 करके, ठीक है, ये कंपेन का टाइप हमने रख लिया। अब अगला जो ऑप्शन है वो है आपका, देखिए कंपेन टाइप का काम हो गया, CL जनवरी 24 रख लिए। अब अगला है लोकेशन की बारी। तो आप चाहे तो पूरे विश्व में, पूरे इंडिया में, किसी इंटायर एक Selected location pin code wise भी कर सकते हैं। जैसे हम चाहते हैं कि हमारा जो ऐड है वो सिर्फ बिहार में चले, तो यहाँ पर देखिए बिहार इंडिया हमने सेलेक्ट किया और इसको टारगेट कर देंगे। यदि बिहार शरीफ सिर्फ देखना है तो इस यहाँ पे टारगेट करेंगे। तो हम फिलहाल बिहार के लिए हमने सेलेक्ट कर लिया। हमें हालांकि ज़रूरत इतना ही है, लेकिन मैं आपके लिए बता दूं कि यदि आप एडवांस सर्च पर क्लिक करेंगे तो आप यहां पे लोकेशन को रेडियस वाइज भी टारगेट कर सकते हैं। यानी कोई नाम आपने लिखा, जैसे हमने लिखा पटना, और पटना बिहार को हमने जब टारगेट यहाँ से किया तो उसके 20 किलोमीटर में, जैसे मीटर में दे रखा था आप इसे किलोमीटर में भी कर सकते हैं, तो 20 किलोमीटर में आपने सिलेक्ट कर लिया। ये जो सर्किल वाला दिख रहा है 20 किलोमीटर का है और ये बिहार स्टेट वाला है जो तो पूरा इंटायर बिहार हो गया। तो आप यहाँ पे जा सकते हैं। आप यहाँ पे पिन कोड के हिसाब से भी जा सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे 802301 इंटर किया तो ये हमारा आरा का आ गया आपका लोकेशन। अब उस पिन कोड के चारों तरफ आपके 20 किलोमीटर में हो गए। तो मैंने बस यहाँ दिखा दिया आपको कि रेडियस के हिसाब से जा सकते हैं, यहाँ लोकेशन के हिसाब से जा सकते हैं। जैसे मैं ये रेडियस वाला दोनों हटा देते हैं और यहाँ पे मैंने डाल दिया पटना। अब जैसे ही हमने पटना सिटी को टारगेट करेंगे तो यहाँ से इंटायर पटना आप देख रहे हैं ये एरिया मेरा टारगेट में आ गया। क्योंकि इसलिए दिख रहा है कि बिहार हमने ऑलरेडी किया, देखिए हट गया, अब ये पटना आ गया। यहाँ पे हमने टारगेट किया आरा, आरा बिहार करके, तो आपका आरा बिहार एक शहर है तो यहाँ पे इस शहर को टारगेट हो जाएगा। देखिए एकदम नक्शे के हिसाब से ये टारगेट कर लेता है गूगल, क्योंकि गूगल की अपनी मैप है। तो यहाँ पे मैंने दोनों तरीके बता दिए, ये एडवांस तरीका था, इसको मैं फ़िलहाल कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि हमको यहाँ पे स्टेट के हिसाब से चलना है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, इस लोकेशन का काम हमने कर लिया। अब आते हैं लैंग्वेज में। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी है और हमें यही लैंग्वेज चाहिए। आपको अदर लैंग्वेज चाहिए तो वो सारा दिया हुआ है यहाँ पे, आप सर्च कर सकते हैं। ग्रीक है, हंगरी, ये सब कुछ है नहीं, हम इंडिया में ऐड चला रहे हैं, इंग्लिश और हिंदी मेरे लिए रिक्वायर्ड है। तो सिंपल इसको एज it is रहने देंगे। अब आगे बढ़ते हैं, ये है बिड स्ट्रेटजी। अब यहाँ पे आपको ये निर्भर करता है कि आप जिस उद्देश्य से जा रहे हैं, तो इसमें दो चीज़ है, टारगेट CPA, ठीक है, यानी कि आपका कॉस्ट पर एक्शन के हिसाब से या मैक्सिमाइज कन्वर्जन। तो यहाँ पे एक्शन में एक्चुअली होता क्या है कि जो हम बटन क्रिएट करेंगे सब्सक्राइब का, वो क्लिक कर लेगा तो काउंट हो जाता है, लेकिन मैक्सिमाइज कन्वर्जन में ज़्यादा से ज़्यादा आपको कन्वर्जन मिलेगा और जब सब्सक्राइब होगा तब काउंट होता है। तो आप पे मतलब मेरे हिसाब से मैक्सिमाइज कन्वर्जन के साथ जा सकते हैं, या आपको ज़्यादा क्लिक लाना है तो आप टारगेट CPA से भी जा सकते हैं। तो ये थोड़ी सी इसमें बेनिफिट रहती है, तो मैं इसके साथ जा रहा हूँ। ऐसे भी आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। ये मेरा बिड स्ट्रेटजी सेट हो गया। अब आगे बढ़ते हैं बजट एंड डेट्स पे।
यानी कि ये जो ऐड की बजट क्या होगा और कितने तारीख तक चलेगा। जैसे हमको डेली जो बजट है हमने रख लिया 100 रुपीज़, ये जो कि बहुत ही लोवेस्ट बजट है, देखिए बता भी रहा है। इसके हिसाब से कम से कम 465 रुपये 63 पैसा या उससे ज़्यादा होना चाहिए तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। लेकिन मेरी स्ट्रेटजी में छोटे से आप शुरुआत कीजिए, आपकी ऐड प्रॉपर परफॉर्म करने लगा तो उसको बढ़ा दीजिए। डेट यदि आपको चेंज करना है तो यहाँ पे सिंपल एडिट पर क्लिक करना है और आपका कोई फिक्स डेट है तो यहाँ पर सिलेक्ट करके आप उसको फिक्स कर सकते हैं। यानी कि सिलेक्ट किए, अब मेरा ये फरवरी 3 तक चलेगा या 22 फरवरी तक चलेगा, तो इस तरह से सेलेक्ट कर लीजिए। यदि आपका कोई फिक्स नहीं है चलने दीजिए, जब हमको मन होगा तब हम वहाँ पे रोक लेंगे, पॉज कर लेंगे, तो आप नन पे रहने दीजिए। ठीक है, मेरे केस में भी ये नन पे रहने देते हैं। तो हमने ये दोनों काम कर लिए, यानी कि हमने बजट और जो डेट है वो सेट कर लिए। अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है नेटवर्क की बारी। अब नेटवर्क में क्या है कि जो ये आपका वीडियो है वो कहाँ कहाँ दिखेगा, तो यहाँ पर देखिए आप ध्यान से, यूट्यूब और यूट्यूब पार्टनर पर दिया हुआ है, गूगल टीवी पर नहीं चलेगा और इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, इसमें कोई ऑप्शन इनेबल भी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, यह है साइट लिंक, और साइट लिंक मेनली वेबसाइट के लिए बेस्ट होता है। आप देख सकते हैं कि इस पर जो मेरा पहले से ऐड चला है उसी की वेबसाइट लिंक को ये ले रखा है। तो ये हम ये कहेंगे कि एज ए यूट्यूब वीडियो के सब्सक्राइबर के लिए हमको इसकी ज़रूरी नहीं है, तो इसको हम इग्नोर करेंगे और आगे बढ़ेंगे। अब आगे यहाँ पर देखिए एडिशनल सेटिंग्स दिया हुआ है, यहाँ बहुत ही ध्यान देने की बात है। एडिशनल सेटिंग में जैसे ही आएंगे तो सबसे पहला चीज़ है डिवाइस का, यानी कि कौन सी डिवाइस पर आपकी ऐड दिखनी चाहिए। जैसे आप ही जानते हैं कि यूट्यूब आज के डेट में आपके कंप्यूटर पे भी चलता है, लैपटॉप पे भी चलता है, टेबलेट पे, मोबाइल पे, टीवी स्क्रीन पर भी। तो क्या आपके टीवी स्क्रीन से लोग सब्सक्राइबर आएंगे, टेबलेट से आएंगे, कंप्यूटर से आएंगे, या ज़्यादा कहाँ से आएंगे? तो हमको लग रहा है कि मोबाइल से ज़्यादा आएंगे, तो हम सिर्फ मोबाइल पे ही दिखाएंगे, बेवजह टैबलेट और टीवी पर नहीं दिखाएंगे। मेरे रिकमेंडेशन में आप भी ऐसे रखें तो बेस्ट रहेगा। इसके बाद डिवाइस के बाद अब आ जाती है फ्रीक्वेंसी कैपिंग। फ्रीक्वेंसी कैपिंग का मतलब हो गया कि आप कितने बार दिखाना चाहते हैं। अब दो यहाँ पे आ गया, कैप इंप्रेशन फ्रीक्वेंसी और कैप व्यू फ्रीक्वेंसी। आप चाहते हैं कि एक व्यक्ति को एक दिन में एक बार ही दिखे, तो यहाँ 1 लिख दीजिए पर डे के हिसाब से। यदि वीक में आप उसको एक बार चाहते हैं तो यहाँ वीक चूज कीजिए और यहाँ पे आप एक लिख लीजिए। या आप चाहते हैं कि उस पर्टिकुलर जो मेरा टारगेट ऑडियंस है उसको दिन भर में 2 बार मेरा ऐड दिख जाए, तो आप सिंपल यहाँ पे 2 सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, इसके अलावे अब कैप व्यू के लिए हो गई, तो इंप्रेशन के लिए हो गया, ये व्यू के लिए है। तो व्यू कितने बार करे भाई, तो आप चाहते हैं कि नहीं वो एक ही बार देखे, तो यहाँ पे आप एक ऐड कर लीजिए। तो इसमें एडिशनल भी आप ऐड कर सकते हैं। तो ये दो चीज़ जो है आपका फ्रीक्वेंसी कैपिंग में आप कर लीजिए, ये बेस्ट रहेगा। या आप चाहते हैं कि नहीं हमको तो दिन भर में 4 बजे 5 बजे दिखाना है, तो ऑब्वियसली आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो फ्रीक्वेंसी कैपिंग यहाँ पे हो गया। अब आते हैं ऐड शेड्यूल की, मतलब ऐड आप कब कब दिखाना चाहते हैं। जैसे सभी दिन दिखाना चाहते हैं, Monday to Friday, Saturday to Sunday, Monday Tuesday Wednesday, किसी पर्टिकुलर डे को, तो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ये भी आप सेट कर सकते हैं उसकी टाइमिंग कितने से कितने बजे तक। जैसे मान चलिए हमारे इंडिया में जनरली जो लोग हैं वो मान कर चलते हैं कि 4 बजे जग जाते हैं, बहुत बढ़िया हेल्दी पर्सन जो बहुत पहले जगते होंगे, और स्टूडेंट पढ़ने के लिए तो 4 बजे से पहले तो नहीं जगते होंगे, क्या उसको बोलते हैं ब्रह्म मुहूर्त में यदि जगते होंगे तो 4 बजे, तो 4 बजे रख लीजिए। और इधर आप 12 AM तक रख लीजिए, क्योंकि 12 बजे के यानी कि रात के 12 बजे हो गए, 12 AM मतलब रात के 12 बजे। तो मोस्टली लोग रात 12 बजे तक यदि जगते हैं तो 12 बजे तक आपका ऐड चलेगा। यदि 12 बजे के बाद यानी 12 से 4 के बीच में आपका ऐड नहीं चले तो आप ये टाइमलाइन सिलेक्ट कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि नहीं कोई टाइमलाइन नहीं रहे भाई, जब भी कोई देख रहा है वो दिखा दे मेरा ऐड, वो रात के 2 बजे दिखा दे, 3 बजे भी दिखा दे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो सिंपल आप इस टाइमलाइन को ना रखें, एज it is छोड़ दे, इस पर कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं हम लोग थर्ड पार्टी मेजरमेंट में। तो यहाँ पे ये आपके लिए ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे आपको उस अकाउंट में सेट करना पड़ता है और हमारी सब्सक्राइब के लिए इसकी ज़रूरत भी नहीं है। अब आता है वीडियो इन्हांसमेंट। तो ये ज़रूरी है गूगल के तरफ से। आपको मैं बता दूं कि आपका जो भी ऐड चलेगा उस ऐड को आप चाहते हैं कि शॉर्ट फीड में भी दिखाए, तो गूगल उसको ऑटोमेटिक इन्हांस करके इस तरह से फुल जो शॉर्ट का रेशियो होता है उसमें सेट कर देगा। तो आप इसको एज it is on रहने दीजिए, इसमें कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये वीडियो इन्हांसमेंट हो गया जी। अब यहाँ तक हमारी जो बेसिक सेटिंग्स थी वो कंप्लीट होती है। अब हम पहुँच चुके हैं ग्रुप, जिसको ऐड ग्रुप बोलते हैं। तो आप चाहे तो ये जो नाम हम यहाँ रखे हैं CL जनवरी 24, तो आप सेम नाम हम वहाँ भी रख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ ग्रुप का नाम भी रख दिए CL जनवरी 24, तो हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब आते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा, ऑडियंस सेट करना। चूँकि ऑडियंस का मतलब हो गया कि आप किन्हें किस तरह के यूजर को आप ऐड दिखाना चाहते हैं, ये ऑडियंस, उसके इंटरेस्ट, उसके हैबिट, उसकी जो बिहेवियर है, उसकी जो डेमोग्राफी है, वो तमाम चीज़ें आप इस ऑडियंस में ही सेट करते हैं। तो इसके लिए सिंपल आपको ऐड एन ऑडियंस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो ऑलरेडी एक ऑडियंस मेरा बना हुआ है, इसके लिए हमें नया बनाना है। तो हमने ऐड प्लस जो बटन दिया हुआ है न्यू ऑडियंस पे क्लिक करेंगे। अब जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ ऑडियंस का नाम है, तो हमने लिख दिया CL audience, ठीक है। अब यहाँ पर आइएगा इंपॉर्टेंट चीज, कस्टम सेगमेंट। अब यहाँ पे आपको सर्च करना है। अब पहले से यहाँ है नहीं तो आपको सेगमेंट ऐड करना है। मैंने सेगमेंट पर क्लिक कर दिया और यहाँ पर नाम लिख देते हैं CL segment, ठीक है। अब एक्चुअली में यहाँ है क्या, people with any of these interest और purchase intention, people who search for any of these terms on Google, यानी कि लोग क्या सर्च करेंगे गूगल पे तो आपका ऐड या यूट्यूब पे तो आपका ऐड दिखना चाहिए, वो चीज़ आपको यहाँ पे डालने की ज़रूरत है। तो मानकर चलिए कि आप चाह रहे हैं, जैसे हमारे केस में एक इंग्लिश इंस्टीट्यूट को प्रमोट करना है, आपके केस में हो सकता है डिजिटल मार्केटिंग अपनी सर्विसेज को प्रमोट करना है, या आपकी कोई प्रोडक्ट बेचते हैं उसको प्रमोट करना है। तो जो प्रमोट करना है उससे रिलेटेड आप देख लीजिए कि लोग क्या सर्च करते हैं। आप चाहे तो यदि आप गूगल ऐड अकाउंट बनाएंगे तो वहाँ पे कीवर्ड प्लानर होता है, वहाँ से भी आप इस चीज़ की जानकारी ले सकते हैं। अदरवाइज आप भी गूगल पे एज्यूम कर सकते हैं कि क्या लोग सर्च कर सकते हैं, तो वो चीज़ आपको यहाँ लिखना होगा। जैसे कि हम चाहते हैं कि इंग्लिश के लिए इंग्लिश कोचिंग क्लासेस, मैंने ये टर्म यहाँ पे डाला और यहाँ पे हमने इंटर किया। जैसे इंटर किया यहाँ पे हमारा सेट हो गया। आप देखेंगे कि यहाँ नीचे में हमको कुछ टर्म आइडिया जो है गूगल सजेस्ट कर रहा है, ठीक है। इस हिसाब से भी आप चूज कर सकते हैं। आपको लग रहा है कि नहीं इसमें तो मेरे लिए नहीं आ रहा है, तो आप अगेन दूसरा कीवर्ड लिखिए इंग्लिश इंस्टीट्यूट, ठीक है। अब यहाँ पे बेस्ट इंग्लिश क्लासेस आपके लिए सही रहेगा, best English classes near me, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। या आप पहले से ये कीवर्ड ले रखे हैं, सर्च कर लिए हैं और नोटपैड में रखे हैं, तो सिंपल यहाँ से कीजिए कॉपी, जैसे मैंने किया, और यहाँ पर हमने कर दिया पेस्ट। आप देखेंगे ध्यान से कि वो सारे कीवर्ड जो मैं चाहता हूँ यहाँ पे ऐड हो चुका है। आप भी अपने हिसाब से यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब सिंपल करना क्या है, ये सेगमेंट का हमने कीवर्ड डाल दिया, अब इसको सेव पर क्लिक कर देंगे।
अब एक काम जो है मेरा ये हो चुका है। अब देखिए आता है your data. अब मैं आपको बता दूं कि ये जो है ना आपकी यूट्यूब चैनल या जो वेबसाइट है, मैं आपको जस्ट दिखा देता हूं क्योंकि इसका उपयोग हम नहीं करेंगे। न्यू सेगमेंट में आएंगे सेगमेंट ऐड करने के लिए, तो यहाँ पे गूगल एनालिटिक जो होता है या यूट्यूब यूजर, तो वो जो यूजर आपसे इंटरेक्ट किए हैं आपके यूट्यूब चैनल पे, वीडियो पे, उनको यदि दिखाना चाहते हैं तब तो ये आपके लिए ज़रूरी चीज़ हो जाएगा, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमें तो नए लोगों तक पहुंचना है, चूँकि नए लोगों को ही सब्सक्राइब कराना है, जो ऑलरेडी सब्सक्राइब किए हुए हैं तो या देखे हुए हैं उनको नहीं दिखाना है, मतलब आपकी वीडियो को नए ऑडियंस तक पहुंचाना है जो नहीं जानते हैं, तो उस स्थिति में इसका कोई उपयोग नहीं है। तो इसको हम छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं इंटरेस्ट एंड डिटेल डेमोग्राफी पे। जैसे हमने इस पर क्लिक किया, अब यहाँ पे अगेन वही चीज़ आ जाती है कि जो लोग देख क्या रहे हैं, लोगों की इंटरेस्ट क्या है, किस चीज़ का वीडियो देख रहे हैं, तो उनके सामने वो चीज़ नज़र आ जाना चाहिए। तो चलिए अब इसके लिए हमने इंग्लिश का एग्जाम्पल लिया है, तो जस्ट हम यहाँ पे लिखते हैं इंग्लिश। अब देखिए यदि इंग्लिश ग्रामर लेसन पढ़ रहे हैं, इंग्लिश रूल्स एंड प्रैक्टिस का देख रहे हैं, इंग्लिश कोर्स देख रहे हैं यूट्यूब पे, प्रैक्टिस इंग्लिश कन्वर्सेशन यहाँ पढ़ रहे हैं, इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज कर रहे हैं, इंग्लिश लैंग्वेज स्कूल देख रहे हैं, ट्रांसलेशन सर्विस ये नहीं, English as a second language education source नहीं, इंग्लिश। अब यहाँ पे जो जो हमारे लिए हो सकता है, देखिए एजुकेशनल रिसोर्सेज सेकेंडरी क्लास के लिए एकदम ये ज़रूरी है, चूँकि सेकेंडरी क्लास के लिए ही है। Primary and secondary school, business ये सब नहीं चाहिए। एजुकेशन आप ले सकते हैं, वो कोई भी मैथ भी पढ़ रहा हो तो आपका इंग्लिश का प्रचार हो तो कोई दिक्कत नहीं है। और इस प्रकार से आप और भी हाई स्कूल ग्रेजुएट पेरेंट को नहीं दिखाना है। चलिए जी, तो यहाँ पे हमारा इतना हमने सिलेक्ट कर लिया इंग्लिश से रिलेटेड। आप चाहे तो इससे अधिक भी कर सकते हैं, मेरे लिए इतना जो है इंटरेस्ट वो हमने सिलेक्ट कर लिया। अब इसके बाद यानी इंटरेस्ट का काम हो गया हमारा, सेगमेंट का काम हो गया, डेटा की ज़रूरत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं और है एक्सक्लूशन, एक्सक्लूड करना। इंक्लूड अभी तक हम लोग कर रहे थे, ये इंक्लूड कर रहे थे कि जो लोग ये करते हैं उनके लिए हमने सेट कर लिया। अब आपके केस में कुछ ऐसा भी है कि जो ये नहीं करते हैं, सॉरी करते हैं, उनको नहीं दिखाना है, तो आप उसके लिए यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, उनकी लिस्ट जारी कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, मेरे केस में चूंकि एजुकेशनल है तो हम नहीं करेंगे, आप अपने लिए कर सकते हैं। अब आ जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है आपका डेमोग्राफी। अब डेमोग्राफी में क्या है कि यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो दो चीज़ आता है, जेंडर, एज। अब जेंडर में चूंकि एजुकेशन की बात है तो एजुकेशन में जेंडर तो सबको भाई आपको दिखाना है, मेल हो या फीमेल हो सबको दिखाना है। लेकिन क्या है कि आपका जो एज ग्रुप है वो डिफरेंट हो सकता है। तो अब देखिए मिनिमम हम चले गए 18 साल। अब हमको स्टूडेंट 11-12 का ढूंढना है तो इसमें मिनिमम क्या है भाई, तो 24 साल, तो एकदम मिनिमम में लेकर चल रहे हैं। अच्छा, यहाँ कह रहा है कि ऐसे भी लोग होंगे जो अपना एज नहीं बताए हैं। पहले यहाँ भी देख लीजिए, मेल फीमेल जो बताए हैं उनको दिखाना है, जो नहीं बताए उनको भी दिखाना है। मेरे साथ भी यहाँ भी कुछ ऐसा ही है, यदि वो अपना एज बताए हैं 35 साल तो भैया उसको मत दिखाओ, यदि नहीं बताए हैं तो हमको भी नहीं पता है क्या एज है तो उन्हें दिखा दो। इसके बाद एडिशनल डेमोग्राफी में आएंगे तो पेरेंटल स्टेटस है कि वो पेरेंट है कि not parent है, नहीं बताया है, तो इसको आप रहने दें भाई, सबको दिखाओ, हमको नहीं पता है कि वो पेरेंट का देख रहा है कि किसका देख रहा है। इसके बाद हाउस होल्ड इनकम से मतलब नहीं है तो इसको हम लोग कोई छूने की ज़रूरत नहीं है। आप एज में हम मिनिमम 24 तक, जो कि मिनिमम है 18 से 24 हमने सेलेक्ट कर लिया है। तो इस प्रकार से डेमोग्राफी का काम भी हो गया। देखिए वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर हो रहा है, बट मैं आपको बता दूं कि एक एक चीज़ को मैं डिटेल से बताने का प्रयास कर रहा हूं। आपको लगे कोई भी तरह का कन्फ्यूजन, डाउट या सजेशन तो ज़रूर आप कमेंट करके बताइएगा। तो इतना चीज़ करने के बाद हमने अपना ऑडियंस को कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे हमने सेव पर क्लिक कर देना है। अब जैसे हमने सेव पर क्लिक किया, यहाँ मेरा ऑडियंस आ चुका है। अब आगे बढ़ते हैं, ये है ऑप्टिमाइज टारगेटिंग। ये जो ऑप्टिमाइज टारगेटिंग है ये आपका हेल्प करता है गूगल एक तरह से आपके जो ऑडियंस है उसके हिसाब से आप जो मतलब एक तरह से जिस ऑडियंस को आपने यहाँ पे क्रिएट किया, सेलेक्ट किया, उसके आधार पे और ज़्यादा लोगों को फाइंड आउट करके वो उनको रिकमेंड करता है। तो ऑप्टिमाइज टारगेटिंग के अंतर्गत आ जाता है। इसमें कह रहा है कि ad has been an average 20% more conversion by using optimize targeting. तो कर लो भाई, हमको कोई दिक्कत नहीं है, टिक लगाना है या टिक हटाना है तो हम टिक लगाए रहने देते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक तो हमारी क्लियर हो गई चीज़ें ऑप्टिमाइज टारगेटिंग तक, यानी कि हम यहाँ पे ऑडियंस का भी सेटिंग हमने कर लिया। तो चलिए जी, अब इसको भी कोलैप्स कर लिए। अब आगे बढ़ते हैं, यानी अब हम आ गए कि किस वीडियो का लिंक अब डालना है, हमें कौन सा वीडियो दिखाना है ऐड में। तो उसका लिंक भी हमने यहाँ पे ले रखा है। जस्ट यहाँ से हम कर लिए कॉपी और यहाँ से हमने कर दिया पेस्ट।
तो हमारा यहाँ पे आ गया। अब हमें यहाँ पे उस चैनल का लिंक डालना होगा, ठीक है। चूँकि उस लिंक के थ्रू ही वो जो सब्सक्राइब बटन है वो आपका काम करता है एक तरह से। तो चलिए उसका हम एक लिंक भी जनरेट करेंगे। यहाँ पे जस्ट क्लिक करते हैं उस लिंक को और चैनल को हम यहाँ पे कर लेंगे कॉपी। तो जस्ट कॉपी क्लिक करेंगे, यहाँ से चैनल मेरा कॉपी हो गया। अच्छा, एक चीज़ और है, आप चाहते हैं कि यहाँ पे सब्सक्राइब, एक तो एक चीज़ ये है कि आप डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक कीजिए और ये चैनल आ जाएगा, बट हम चाहते हैं कि वो सब्सक्राइब बटन क्रिएट कर दे। तो सब्सक्राइब लिंक जनरेटर आप ओपन कर लीजिए और जैसे इस पर क्लिक करेंगे, कोई भी वेबसाइट हमने पहला खोल लिया, यहाँ पेस्ट कीजिए और यहाँ से जनरेट लिंक कीजिएगा तो इसमें आ जाएगा। और जस्ट आपको यहाँ पे वही पेस्ट कर दीजिए, तो हमें लग रहा है ज़्यादा बेहतर आता है। तो आप दोनों में से अपने हिसाब से ट्राई कर सकते हैं। आप डायरेक्ट केवल अपने चैनल का लिंक डाल दें या फिर वहाँ से आप उसमें जो सब्सक्राइबर वाली लिंक है जो आ जाता है इसमें कंफर्मेशन वाला, ये ऐड कर दें। इसके बाद अब आता है कॉल टू एक्शन। अब जैसे ही अब यहाँ पे कॉल टू एक्शन है तो कॉल टू एक्शन में मेरा क्या है भाई, तो वो है आपका सब्सक्राइब। तो जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ शो भी कर देता है, आप टाइप भी कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे क्लिक किया और सब्सक्राइब को हमने चूज कर लिया, तो यहाँ जो बटन है वो सब्सक्राइब नाम का बन गया। ये सब फॉर्मेट में आएगा आपका, इसकी के पास शॉर्ट में भी आएगा, शॉर्ट में भी कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो अभी तो हमें लिखना बाकी है, बाकी चीज़ें, यानी कि अब हमें यहाँ पे हेडिंग लिखना है। तो आप चाहे तो वीडियो के अकॉर्डिंग भी आप जा सकते हैं, यानी कि वीडियो में क्या चल रहा है उस हिसाब से भी आप जा सकते हैं। तो अब जैसे मान चलिए हमने जस्ट वीडियो को ओपन कर लेते हैं और उनकी जो टाइटल है उसके हिसाब से आप जाना चाहें तो जा सकते हैं, या आप जिस उद्देश्य से चला रहे हैं उस उद्देश्य से भी जा सकते हैं। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, विद्यार्थी के हित में कड़वी बात बोल दिए Ajay sir, fire on motivation. तो यहाँ पे आप चाहे तो एक जैसे हमने कॉपी कर लिया जस्ट विद्यार्थी के हित में कड़वी बात, बस इतना ही, और यहाँ पे हमने हेडलाइन में डाल दिया, ठीक है। अब ये तो मेरा यहाँ पे टाइटल आ गया। आप लॉन्ग डिस्क्रिप्शन में चाहते हैं तो यहाँ पे लिख सकते हैं best English coaching class channel, ठीक है। तो हमने ये लिख दिया कि भाई ये जो है कोचिंग क्लास जो है इंग्लिश का है, उसका ये यूट्यूब चैनल है। तो यहाँ पे हमें डिस्क्रिप्शन लिखने की ज़रूरत होगा। तो डिस्क्रिप्शन में हम लोग लिखेंगे जो कि चैनल से रिलेटेड ही, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं एन एजुकेशनल चैनल, to educational channel किसके लिए भाई, तो for English classes and English and Hindi classes, Hindi, an educational channel for English and Hindi. और इसको क्या करेंगे, English and Hindi subjects for 11th and 12th class. तो मैंने कुछ इस तरह से डिस्क्रिप्शन लिख दिया, आप अपने हिसाब से यहाँ पे चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया एक लॉन्ग हेडलाइन के तौर पे ले लिया best English coaching class channel, coaching class यहाँ लिख देते हैं for 11th and 12th class, coaching class for class to learn English and Hindi. तो जस्ट मैंने यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन ले लिया, एक लॉन्ग हेडिंग भी ले लिया। अब आगे बढ़ते हैं। इसमें है कि आपको जो URL option में है इसके हिसाब से कि भाई जो यहाँ आपको दिख रहा है बैनर वो आपके जो चैनल है उसी से आ जाए, या आप अपना कोई अलग यहाँ पे इमेज अपलोड करना चाहते हैं तो अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे, यहाँ से चूज कर लेंगे। मेरे केस में ये हम दे देते हैं चैनल ऑटोमेटिक जो वो जनरेट कर देगा यही रखेगा। तो फिलहाल हमने यहाँ पे सिर्फ ऑटो जनरेट को हमने चूज किया। अब इस प्रकार से ये आपकी फाइनल जो है ऐड क्रिएट हो चुका है। आप यहाँ ऐड क्रिएशन में आएंगे तो देखेंगे इस तरह का दिख रहा है आपका। अब यहाँ सिंपल आपको क्रिएट कैंपेन पर क्लिक करने की ज़रूरत है। इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा दिखा दूँ कि यहाँ पे जो वीकली एस्टिमेट दिखा रही है 940 मिलियन का दिखा रहा है। इसके अलावा यहाँ कन्वर्सेशन जो कन्वर्जेंस है, जो हमारी बजट है 100 रुपीज़ का, उस हिसाब से 100 से 280 तक दिखा रहा है, यानी कि 100 से 300 के बीच में आपका लगभग आपकी सब्सक्राइबर्स जो है कन्वर्जेंस हो जाएंगे। इंप्रेशन इसके हिसाब से 15 के से 53 के है। अब एवरेज जो CPA है कॉस्ट पर एक्शन वो 3 रुपये से लेके और 12 रुपये के बीच में लगभग जाएगा। तो इस प्रकार से हमने कंप्लीट पूरा कर लिया और सिंपल हमें क्लिक करना है क्रिएट कैंपेन बटन पे और ये हमारा कैंपेन जो है क्रिएट हो चुका है। Congratulations, Your campaign is ready. अब ये जो है पूरी सेटिंग हमारी कंपेन की रिव्यू में चली जाती है और इसके आधार पे हमारा जो ऐड है वो लाइव होगा रिव्यू करने के बाद। आप जस्ट कंटिन्यू टू रिव्यू पर आप क्लिक कर लीजिए। अब यहाँ से आपको पता चलेगा कि हाँ जी आपकी कोई पॉलिसी में प्रॉब्लम आया, इसके बाद इंप्रेशन अपकमिंग, कन्वर्सन अपकमिंग, ये तमाम चीज़ें एक एक करके आ जाएगा। तो जो भी आपकी प्रॉब्लम होगा उस हिसाब से यहाँ पे शो करेगा। फिलहाल हमारा एक ये दिखा रहा है कि भाई पेमेंट आपको ऐड करना है, क्योंकि उसमें अमाउंट कम है तो हम जस्ट ऐड कर लेंगे। लेकिन यहाँ तक हमने आपको बता दिया कि किस तरह से आप एक जो गूगल ऐड है सब्सक्राइबर के लिए वो कैसे ऐड करेंगे। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आप समझ चुके होंगे। तो एक लाइक तो बनता है, और आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।